आप सभी लोगों को नमस्कार। तो चलिए शुरू करते हैं रिएक्शन मैकेनिज्म का अपना अगला लेक्चर। हम लोग रिएक्शन मैकेनिज्म में एरोमेटिक केमिस्ट्री पढ़ रहे हैं और एरोमेटिक केमिस्ट्री में हम लोग जो रिएक्शन पढ़ रहे हैं वो है हमारे पास ELECTROPHILIC SUBSTITUTION REACTION। हम लोगों ने 3-4 लेक्चर में बहुत अच्छे से बेसिक इंट्रोडक्शन के साथ फिर हम लोगों ने इसको थोड़ा सा रिएक्टिविटी ओरिएंटेशन से जोड़ा और लास्ट में हमने एग्जांपल्स डिस्कस किए। उम्मीद करता हूं आपको पूरा का पूरा ELECTROPHILIC SUBSTITUTION REACTION complete समझ में आ चुका होगा। अब थोड़ा सा ध्यान दो, मैंने बोला था कि मैं इस लेक्चर में आपको क्वेश्चंस करवाने वाला हूं। इसी से रिलेटेड क्वेश्चंस करवाने से पहले 2-3 रिएक्शन और हैं छोटी छोटी, उनको हम यहाँ पर कवर करते हैं। एक बार हम थोड़ा सा रिकॉल करते हैं कि हमारे पास यहाँ पर ELECTROPHILIC SUBSTITUTION REACTION कौन कौन सी थी। तो मैंने आप लोगों को बताया था हमारे पास सबसे पहले ELECTROPHILIC SUBSTITUTION REACTION, उसका नाम क्या था हमारे पास, नाइट्रेशन रिएक्शन था। याद आ रहा होगा आपको, जहां पर इलेक्ट्रोफाइल क्या था आपके पास, NO2+ था, और Reagent क्या था आपके पास, बोलिए, कंसंट्रेटेड HNO3 plus H2SO4। उसके बाद जो हमारे पास दूसरी रिएक्शन थी उसका नाम हमारे पास क्या था, हेलोजनेशन रिएक्शन, जहां पर आप हेलोजन लेते थे in presence of Lewis acid, जो कि हेलोजन कैरियर का काम करता था। तीसरी जो रिएक्शन है उस रिएक्शन को हम लोग बोलते हैं सल्फोनेशन रिएक्शन, सल्फोनेशन रिएक्शन। और ये थोड़ी सी इंटरेस्टिंग रिएक्शन थी, यहाँ पर थोड़ी अलग से हटकर बात भी हो रही थी, ठीक है। फोर्थ जो हमारे पास थी वो थी हमारे पास Friedel Crafts reaction, Friedel Crafts alkylation reaction. हम लोगों ने दो रिएक्शन पढ़ी थी फ्रीडल क्राफ्ट्स रिलेटेड, एक तो फ्रीडल क्राफ्ट एल्काइलेशन रिएक्शन जहां पर एल्काइल ग्रुप का इंट्रोडक्शन होता था, और एक हमारे पास थी Friedel Crafts acylation, Friedel Crafts acylation reaction. अब थोड़ा सा बात को ध्यान से समझिएगा, ये आपके पास पांचों रिएक्शन मेजर रिएक्शंस होती हैं जो कि ELECTROPHILIC SUBSTITUTION REACTION में कवर की जाती हैं। और भी कुछ रिएक्शन होती हैं जो कि ELECTROPHILIC SUBSTITUTION REACTION का एग्जांपल होता है। जैसे कि अगर मैं आपसे बात करता हूं तो एक रिएक्शन और होती है नाइट्रोसोएशन रिएक्शन, नाइट्रोसोएशन रिएक्शन। ऐसे ही एक रिएक्शन और होती है आपके पास Gattermann Koch reaction, Gattermann Koch reaction, और एक और रिएक्शन होती है सिंपली गैटरमैन रिएक्शन। तो ये जो भी रिएक्शन होती हैं आपके पास, ये सारी की सारी एग्जाम्पल किसके होते हैं, ELECTROPHILIC SUBSTITUTION REACTION. इसमें से हम लोगों ने स्टार्टिंग के 5 रिएक्शन को बहुत अच्छे से कवर कर चुका है। अब हम लोग इस लेक्चर में सबसे पहले इन तीनों रिएक्शंस के बारे में थोड़ा सा बेसिक आइडिया लेते हैं, उसके बाद हम लोग कुछ important reaction electrophilic substitution reaction से रिलेटेड करने वाले हैं। तो आइए हेडिंग डालते हैं आज की अपनी सबसे पहली नाइट्रोसोएशन रिएक्शन। अब आपको सबसे अच्छे से ये पता है कि यहाँ पर आपको दो बातें पता होनी चाहिए। एक तो इसके बारे में Reagent, सबस्ट्रेट तो आपको अच्छे से पता ही है, बेंजीन होगा तो बेंजीन को आप बना दो। सबसे पहले सिंपल रिएक्शन समझते हैं। सिंपल रिएक्शन आपके पास कुछ ऐसी होगी, यहाँ पर आपके पास बेंजीन है और यहाँ पर एरो पर आपके पास NaNO2 plus HCl है।
या तो इस तरीके से दिखा सकते हो या ऐसे दिखा सकते हो, या फिर हम इस ही को कुछ ऐसे भी दिखा सकते हैं HNO2H+। इस बात को आप समझते हुए चलिएगा, ठीक है। तो यहां पर आपके पास ये होता है और फाइनली आपके पास यहां पर कुछ इस तरीके का कंपाउंड देखने को मिलता है, NO group का इंट्रोडक्शन हो जाता है। अब इसमें आपको सबसे पहले मैकेनिस्टिक पार्ट को समझना पड़ेगा। मैकेनिस्टिक पार्ट समझते ही आपकी सारी परेशानियां खत्म हो जाएंगी। और मैकेनिस्टिक पार्ट में सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट आपके पास क्या है, फॉर्मेशन ऑफ इलेक्ट्रोफाइल। अगर एक बार मैं आपको फॉर्मेशन ऑफ इलेक्ट्रोफाइल समझा दूं तो आप आसानी से बता दोगे कि आखिरकार किस तरीके से रिएक्शन हो रही होगी। तो फॉर्मेशन ऑफ इलेक्ट्रोफाइल को जरा ध्यान से समझिएगा। आपके पास यहाँ पर क्या है, HNO2 nitrous acid है। तो नाइट्रस एसिड का स्ट्रक्चर आप लोगों के पास कुछ इस तरीके से होता है, HNO2 N double bond O और कोऑर्डिनेट बॉन्ड O। बोलिए बात समझ में आ रही है। और यहां पर आपके पास क्या है, H+ है, ठीक है। अब यहां पर आपके पास अगर ऐसा सिस्टम है तो यहां पर ऑक्सीजन पर लोन पेयर है। जो आपने कहानी नाइट्रेशन रिएक्शन के टाइम करवाई थी वैसी ही कहानी यहां पर देखने को मिलने वाली है। यहां पर ऑक्सीजन का लोन पेयर H+ पर अटैक करेगा। जैसे ही ऑक्सीजन का लोन पेयर H+ पर अटैक करेगा आपके पास क्या फॉर्म हो जाएगा, HOH यहां पर plus N double bond O, अच्छा हाँ HNO2 है ना, N double bond O, बस इस तरीके से रहेगी आपके पास बात, क्योंकि हम HNO2 की बात कर रहे हैं, यहाँ पर HNO3 लेते थे। तो जब आपके पास ये वाली बात आ जाएगी तो अब देखो ऑक्सीजन पर पॉजिटिव चार्ज है जो कि लेस स्टेबल होगा, तो इलेक्ट्रॉन यहाँ तरफ शिफ्ट होंगे और आपके पास फाइनली क्या फॉर्म हो जाएगा, NO+ का फॉर्मेशन हो जाएगा। और ये जो NO+ बना है यही आपके पास होता है डिजायर्ड इलेक्ट्रोफाइल। अब जैसे ही इस Na+ के पास बेंजीन रिंग आएगी, जैसे ही यहाँ पर आप अगर आप बेंजीन रिंग लेके आओगे तो आपके पास फाइनली कुछ इस तरीके का प्रोडक्ट देखने को मिलने वाला है। तो इसी को हम बोलते हैं नाइट्रोसोएशन रिएक्शन। तो नाइट्रोसोएशन रिएक्शन कब होता है, जब आप नाइट्रस एसिड के साथ H+ ले लो या फिर NNO2 plus HCl के साथ भी आप H+ इस तरीके से कुछ ले लो, ठीक है। तो ये आपके पास एग्जांपल था नाइट्रोसोएशन। अब हम बात करते हैं गैटरमैन कोच रिएक्शन की। तो आइए अब हम बात करते हैं ELECTROPHILIC SUBSTITUTION REACTION में अगली कैटेगरी ऑफ रिएक्शन जो कि हमारे पास है गैटरमैन रिएक्शन। सबसे पहले आपको एक बात समझनी है, जो हमारे पास यहाँ पर गैटरमैन रिएक्शन है, यहाँ पर ये दो तरीके से है जो कि ELECTROPHILIC SUBSTITUTION REACTION का एग्जांपल होता है। एक तो हमारे पास होता है गैटरमैन कोच रिएक्शन, एक हमारे पास होता है गैटरमैन कोच रिएक्शन और एक हमारे पास होता है गैटरमैन एल्डिहाइड सिंथेसिस। दोनों में नाम लगभग स्टार्टिंग एक ही है, लेकिन इसमें जो रिएजेंट है उसमें फर्क है। देखो प्रोडक्ट भी एक ही होता है, बस यहां पर जो फर्क है वो रिएजेंट कंडीशन का फर्क है। तो सबसे पहले हम लोग डिस्कस करते हैं गैटरमैन कोच रिएक्शन के बारे में। देखो गैटरमैन कोच रिएक्शन के बारे में अगर आपको समझाऊं तो यहां पर हमारे पास क्या है, बेंजीन है, और बेंजीन के बाद यहां पर आपके पास क्या होगा, CO plus HCl इस तरीके से, और यहां पर होगा AlCl3। इस बात को आपको थोड़ा सा ध्यान देना है, मतलब लिखने का तरीका थोड़ा सा गलत है यहाँ पर, क्योंकि दो दो बार प्लस का मतलब कुछ फील नहीं आ रहा, तो इसको आप और अच्छे से अगर ऐसे लिख सकते हो तो आप ऐसे भी दिखा सकते हो। एक बार इसको थोड़ा अच्छे से मिटा देता हूं मैं और फिर मैं बताता हूं किस तरीके से आप लिख सकते हो। ऐसे भी लिख सकते हो आप CO plus HCl और यहां पर क्या है AlCl3। ये आपके पास कंडीशन है। अब थोड़ा सा ध्यान दो, अगर गेटरमैन कोच को याद ही करना है तो याद करने का सबसे आसान तरीका ये वाला है। देखो CO और यहां पर क्या आ रहा है H, तो अपने आप में फीलिंग आ रही है गेटरमैन कोच। देखो सबसे इंपॉर्टेंट है इनके Reagent कंडीशन को याद रखना, क्योंकि अभी आप सिर्फ यही लेक्चर पढ़ रहे हो तो आपको याद हो जाएगा, लेकिन जब आप बहुत सारी चीजों को पढ़ोगे, बहुत सारी चीजें रिवाइज आएंगी, तो ये चीजें याद होने में थोड़ी सी डिफिकल्टी होती है। तो हमेशा टॉपिक के साथ ही अगर कुछ ऐसा याद करने का हिंट मिल जाए तो इससे अच्छा कुछ नहीं है। तो ये कुछ हिंट आपको दे रहा है कि ये गेटरमैन कोच का सिंबल एक तरीके से, तो CO plus HCl होता है। और यहाँ पर जो आपके पास प्रोडक्ट बनने वाला है वो प्रोडक्ट क्या होगा, यहाँ पर CHO group का इंट्रोडक्शन हो जाएगा, मतलब हम जिसको बोलते हैं बेंजल्डिहाइड। अब सबसे ज्यादा इंटरेस्टिंग है जनरेशन ऑफ इलेक्ट्रोफाइल। आपको मुझे ये समझाना है मैकेनिस्टिक पार्ट में कि आखिरकार इलेक्ट्रोफाइल का हम लोग जनरेशन किस तरीके से कर पा रहे हैं। तो इसका सबसे इंटरेस्टिंग पार्ट ही हमारे पास है जनरेशन ऑफ इलेक्ट्रोफाइल। अब जरा ध्यान से देखना, आपके पास सबसे पहले CO है। अगर मैं C और O का स्ट्रक्चर बनाता हूं तो स्ट्रक्चर कुछ ऐसा होगा। देखो C double bond O, oxygen पे क्या है, लोन पेयर है, तो ये लोन पेयर भी यहां पर कोऑर्डिनेट बॉन्ड के थ्रू देगा। अब इसी ही स्ट्रक्चर को क्या मैं कुछ इस तरीके से दर्शा सकता हूं, जब कोऑर्डिनेट बॉन्ड हटाओगे और कोवलेंट बॉन्ड लगाओगे तो प्लस माइनस आता है, जो दे रहा है उस पर प्लस आएगा और जो ले रहा है उस पर माइनस आएगा। तो ऑक्सीजन पर प्लस आ जाएगा और कार्बन पर माइनस आ जाएगा। इस बात को समझो, बहुत ही बेसिक केमिस्ट्री की बात है। कोऑर्डिनेट बॉन्ड जिससे जिस तरफ जा रही है, जिसकी तरफ जा रही है, जहां पर हेड है वहां पर माइनस आएगा और जो दे रहा है उस पर प्लस आएगा। सिंपल सी बात है, अगर दे रहा है तो इलेक्ट्रॉन की कमी हो रही होगी तो पॉजिटिव दिखा रहे होंगे। तो ये एक जनरल रिप्रेजेंटेशन का तरीका होता है। अगर आपने ऐसा कुछ कर दिया तो सामने आप क्या ले रहे हो, HCl, और HCl बोले तो H plus होगा, पक्की बात है। जब आप यहां पर रिएक्शन करवाओगे तो सिंपल सी बात है, ये माइनस वाला पार्ट इसके साथ आ जाएगा, तो आपके पास यहां पर क्या हो जाएगा, H C triple bond O plus. लेकिन यहां पर अगर आप ध्यान से देखोगे तो ऑक्सीजन पर पॉजिटिव है, जो कि इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट है, जो कि लेस स्टेबल होगा, तो इसीलिए यहां पर कुछ इस तरीके से कहानी बन जाती है और आपके पास यहां पर कुछ ऐसा फॉर्मेशन हो जाएगा, H C double bond O और यहां पर प्लस। ये जो आपने बनाया है इसी को हम बोलते हैं डिजायर्ड इलेक्ट्रोफाइल, मतलब यही वो इलेक्ट्रोफाइल है जिसको आपकी तलाश थी। अब जब आपने ये फॉर्म कर ही दिया है तो अब आप क्या करोगे, इस बेंजीन के साथ इसका रिएक्शन करवा दो। किस तरीके से करवाओगे जरा ध्यान देखो, H C double bond O plus यहाँ पर, और यहाँ पर आपके पास क्या बन जाएगा, यहाँ पर आपके पास कुछ इस तरीके से CHO का फॉर्मेशन हो जाएगा। मतलब यहाँ पर जो इलेक्ट्रॉन डेंसिटी होगी वो इस जगह इस कार्बन पर अटैक करेगी, जो इस कार्बन से लिंकेज होगी, तो इस तरीके से आपके पास हो जाएगा। ये बात इंपॉर्टेंट थी, इस बात को ध्यान रखना है कि यहाँ पर इलेक्ट्रोफाइल का फॉर्मेशन हम लोगों ने कैसे करवाया। अब आपका एक सवाल आ रहा होगा कि सर आपने CO और HCl के साथ AlCl3 भी तो लिया है, तो इस AlCl3 का रोल क्या होगा? थोड़ा सा दिमाग लगाओ। यहां पर AlCl3 का रोल अगर हम समझें तो आप खुद सोचो, आपने जो यहां पर H+ लिया है तो वो HCl से लिया है, तो पक्की बात है कहीं ना कहीं हमारे पास Cl- है, और अगर हमारे पास कहीं ना कहीं Cl- है तो वो Cl- क्या कर लेगा, वो Cl- इस इलेक्ट्रोफाइल के साथ अटैक करके फिर से क्या बना देगा, इस तरीके का बना देगा HCCl double bond O। Simple सी बात है, बना देगा। तो ये Cl- इसके साथ रिएक्शन ना कर पाए, इसीलिए हम लोग यहां पर क्या लेते हैं AlCl3, मतलब जो कि ये AlCl4- बना देता है। या फिर आप ऐसे भी सोच सकते हो, अगर ये बन चुका है तो यहां पर एल्यूमिनियम पे क्या है, वैकेंट ऑर्बिटल है, ये लोन पेयर देगा तो ये हैलोजन कैरियर का काम करता है, तो फिर से इलेक्ट्रोफाइल बन जाएगा। किसी भी तरीके से सोच सकते हो, इसलिए हम लोग AlCl3 यहां पर यूज करते हैं। क्या आपको बात क्लियर हुई? ये पूरी कहानी थी हमारे पास गैटरमैन कोच रिएक्शन की। अब हम यहां पर थोड़ी सी बात कर लेते हैं गैटरमैन एल्डिहाइड सिंथेसिस। लगभग इसी की तरह ही होता है, बस यहां पर रिएजेंट कंडीशन में थोड़ा सा चेंज हुआ। देखो गैटरमैन एल्डिहाइड सिंथेसिस अगर आपको समझाऊं तो नाम ही में आ रहा है एल्डिहाइड, तो एक बात तो पक्की है, यहाँ पर सबस्ट्रेट हमें पता ही है अच्छे से, बेंजीन है पहली बात। उसके बाद रिएजेंट इंपॉर्टेंट है, और हमारे पास यहाँ पर प्रोडक्ट क्या बनेगा, नाम में ही एल्डिहाइड है तो प्रोडक्ट आप एल्डिहाइड बना दो। अब आप थोड़ा सा ध्यान दो, यहाँ पर आपके पास रिएजेंट होता है HCN plus HCl, और फिर आपके पास क्या होता है H2O, मतलब हाइड्रोलिसिस करवाते हो, सिंपल इस तरीके से होगा। मतलब पहले स्टेप में आपके पास क्या हो रहा है, HCN plus HCl आ रहा है, और दूसरे स्टेप में क्या आ रहा है, H2O oblique H plus आ रहा है। इतनी बात समझ में आ रही है। अब आपको फिर से मैकेनिस्टिक पार्ट अगर समझना है तो मैकेनिस्टिक पार्ट में आपको सबसे मेन जो पार्ट समझना है वो क्या समझना है, फॉर्मेशन ऑफ इलेक्ट्रोफाइल। तो जरा ध्यान से देखो किस तरीके से फॉर्मेशन हुआ होगा, H C triple bond N, और सामने क्या है, H plus है, तो ये लोन पेयर दे देगा नाइट्रोजन इस तरीके से, तो यहां पर आपके पास क्या बन जाएगा, यहां पर बन जाएगा H C H C triple bond N H plus, बोलिए कुछ ऐसा सा फॉर्मेशन हो जाएगा। सबसे पहले जब आप इसकी रिएक्शन के साथ करवाओगे, जब आपने ये करवाया तो अब आपके पास यहां से क्या हो जाएगा, ये वाले इलेक्ट्रॉन यहाँ शिफ्ट होंगे क्योंकि नाइट्रोजन एक इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट होता है, इसमें स्टेबल नहीं होगा। तो फाइनली आपके पास HC double bond NH और यहाँ पर प्लस आ जाएगा। ये जो आया है इसी को हम बोलेंगे अपना डिजायर्ड इलेक्ट्रोफाइल। यही हमारा क्या है, हमारे यहाँ पर डिजायर्ड इलेक्ट्रोफाइल है जो कि बेंजीन रिंग पर अटैक करेगा। अब अगर मैं इसका अटैक आपको बेंजीन रिंग पर दिखाऊंगा तो आपके पास कंपाउंड कैसा बन जाएगा, आपके पास कंपाउंड कुछ ऐसा बन के आएगा, देखना ध्यान से। यहाँ पर क्या है, CH double bond NH, ऐसे बन जाएगा। और अगले स्टेप में क्या होगा, आपके पास हाइड्रोलिसिस होगी। और हाइड्रोलिसिस को देखने का तरीका देखो यहाँ पे कैसे करेंगे। जब भी आपके पास कार्बन डबल बॉन्ड नाइट्रोजन हो, इस बात को नोट कर लेना आप कभी भी, जब भी कार्बन डबल बॉन्ड नाइट्रोजन हो, ये इमीन टाइप का है, तो इसकी हाइड्रोलिसिस का जो तरीका होता है, कार्बन के साथ O आ जाएगा और बाकी बचा हुआ H यहाँ पर चल जाएगा। तो आपके पास फाइनली यहाँ पर एल्डिहाइड का फॉर्मेशन हो जाएगा, C double bond O यहाँ पर H। इसको फिर समझो, जब भी आपके पास इमीन टाइप हो, कार्बन डबल बॉन्ड नाइट्रोजन हो, तो उसकी हाइड्रोलिसिस का जो शॉर्ट ट्रिक होता है, कार्बन के साथ ऑक्सीजन दे दो, बाकी बचे जगह हाइड्रोजन दे दो। देखो मैकेनिज्म भी आप कर सकते हो, यहाँ पर ये इलेक्ट्रोफिलिक सेंटर जनरेट होगा तो वहां पर ऑक्सीजन का लोन पर अटैक करेगा, फिर आप H plus लाओगे जाओगे, इस तरीके से करोगे तो वो मैकेनिज्म बन जाएगा। लेकिन यहाँ पर आप शॉर्ट ट्रिक से काम चला सकते हो। तो ये हमारे पास सारी बातें होती हैं गेटरमैन कोच रिएक्शन और गेटरमैन एल्डिहाइड सिंथेसिस से रिलेटेड। सबसे इंपॉर्टेंट बात है इनको याद रखना, और याद रखने का तरीका मैंने आपको कुछ इस तरीके से हिंट से दिया है। यहाँ पर हमारा ELECTROPHILIC SUBSTITUTION REACTION की जितनी भी रिएक्शंस थी इससे रिलेटेड वो सारी कवर हो चुकी हैं। अब मैं आपको कुछ बेहतरीन से क्वेश्चंस करवाता हूं जिससे आपके कॉन्सेप्ट लेवल में चार चांद लग जाएं। आइए कुछ बेहतरीन क्वेश्चंस की बात करते हैं। देखो सबसे पहले इस क्वेश्चन की अगर हम बात करें तो आपके सामने क्वेश्चन में पूछा है टोटल प्रोडक्ट कितने हैं। तो सबसे पहले एक बार मैं क्वेश्चन में एक चीज यहाँ पर मिसिंग है उसको लिख देते हैं। यहाँ पर आपके पास AlCl3 है। अब आपको क्वेश्चन में टोटल प्रोडक्ट्स का मतलब पूछना जाता है तो सबसे पहले आप रिएक्शन को आइडेंटिफाई करो। देखो सामने आपके पास सबसे पहले क्या है, बेंजीन टाइप, मतलब बेंजीन डेरिवेटिव है, और यहाँ पर आपके पास क्या है, एल्किल हैलाइड और AlCl3। मतलब इतना मुझे देखकर आ रहा है कि यहां से आपके पास एक आपका इलेक्ट्रोफाइल मिलने जा रहा है, और वह इलेक्ट्रोफाइल अगर मिलेगा तो यहां पर जो रिएक्शन होने वाली है वह ELECTROPHILIC SUBSTITUTION REACTION होने वाली है। बोलिए बात समझ में आ रही है? तो सबसे पहले हम यहां पर जनरेशन ऑफ इलेक्ट्रोफाइल करते हैं। Generation of electrophile, तो जब आप जनरेशन ऑफ इलेक्ट्रोफाइल देखोगे तो देखो यहाँ पर आपके पास Cl है और यहाँ पर आपके पास क्या है, AlCl3 है। तो किस तरीके से करवाओगे, यहाँ पर लोन पेयर है, इसके पास वैकेंट ऑर्बिटल है, ये कुछ इस तरीके से जाएगा, तो आपके पास यहाँ पर कुछ ऐसा बन जाएगा इस तरीके का, यही तो बनेगा क्योंकि इस पर पॉजिटिव आ जाएगा, फिर अगले ही स्टेप में ये बाहर निकल के यहाँ पर पॉजिटिव छोड़ जाएगा। अब जो आपके पास ये इलेक्ट्रोफाइल बना है ये अटैक कर सकता है, और ये आपके पास कैसा ग्रुप है, ये आपके पास एक ऑर्थो पैरा डायरेक्टिंग ग्रुप है। ये तो आपको पता ही होना चाहिए, मैंने बहुत अच्छे से पढ़ाया है ओरिएंटेशन के बारे में। यदि सिर्फ बेंजीन होता तो वहां पर तो सारी पोजीशन इक्विवेलेंट होती हैं, लेकिन बेंजीन पर जैसे ही ग्रुप आ जाता है आपको ये देखना पड़ता है वो इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग है या इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग है। अब भैया अगर ये इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग है तो इसका मतलब ऑर्थो पैरा डायरेक्टिंग है, तो ये इलेक्ट्रोफाइल दो जगह जाकर जुड़ सकता है, एक तो आपके पास ऑर्थो पोजीशन पर जाकर जुड़ सकता है और एक आपके पास पैरा पोजीशन पर जाकर जुड़ सकता है। मतलब दो प्रोडक्ट तो यहां से ये आ रहे हैं। अब यहां पर सवाल ये उठता है क्या हमारे पास दो ही आंसर आने वाले हैं? तो मैंने आपको सिखाया था जब भी कार्बोकैटायन बने तो कार्बोकैटायन के केस में हमेशा क्या करवाना है, रीअरेंजमेंट करवाना है। तो देखो अगर मैं इस वाले केस में बात करता हूं तो इस वाले केस में हमारे पास क्या होगा, 1, 2 हाइड्राइड शिफ्टिंग होगी और 1, 2 हाइड्राइड शिफ्टिंग होते ही आपके पास क्या बन जाएगा, कार्बोकैटायन ये वाला। पहले कार्बोकैटायन 1 डिग्री था, अब कार्बोकैटायन क्या है, 3 डिग्री है। पहले कार्बोकैटायन क्या था, 1 डिग्री था, अब क्या है कार्बोकैटायन 2 डिग्री है, है ना, 2 डिग्री है। तो 1 डिग्री से 2 डिग्री ज्यादा स्टेबल होता है, सिंपल सी बात है। तो अब हमारे पास फिर से कैसा जाएगा, तो यही इलेक्ट्रोफाइल ऑर्थो पे भी जुड़ सकता है और यही इलेक्ट्रोफाइल पैरा पर भी जुड़ सकता है। तो यहां पर जो आपके पास टोटल प्रोडक्ट की पॉसिबिलिटी होने वाली है वो दो नहीं चार होने वाली है। तो मैं चारों के आंसर बना देता हूं। पहले तो आपके पास कुछ इस तरीके को मिलने वाला है, ऐसा बन जाएगा, यहाँ पर CH3 था ही, एक ऑर्थो पे आ जाएगा और यहां पर एक इस तरीके से CH3 para पे आ जाएगा, है ना। अब अगर मैं और पॉसिबिलिटी की बात करता हूं, ये तो है बिफोर रीअरेंजमेंट, ये जो आंसर है ये क्या है, बिफोर रीअरेंजमेंट। लेकिन अगर मैं आफ्टर रीअरेंजमेंट की बात करता हूं तो आफ्टर रीअरेंजमेंट कैसा आ जाएगा आंसर, देखो यहां पर CH3 आ जाएगा, तो एक तो आंसर आपके पास ऐसा बन जाएगा और एक आंसर आपके पास कुछ ऐसा बन जाएगा, यहां पर CH3 है और यहां पर ऐसे ऐसे। बोलिए क्लियर हुआ क्या? ये वाला जो आंसर है ये आफ्टर रीअरेंजमेंट है। तो देखिए कितना प्यारा क्वेश्चन है, ऐसे क्वेश्चंस पे आप बहुत अच्छे से ध्यान दो। तो जितने भी क्वेश्चंस हम यहाँ पर करने वाले हैं आपको कुछ ना कुछ नई चीज जरूर सिखाने वाला है। क्वेश्चन नंबर सेकंड की तरफ बढ़ते हैं। देखो क्वेश्चन नंबर सेकंड क्या है, अगर आप थोड़ा सा आइडेंटिफाई करोगे तो ये कहीं ना कहीं मॉडिफिकेशन है, किसमें, फ्रीडल क्राफ्ट रिएक्शन में, मॉडिफिकेशन ऑफ फ्रीडल क्राफ्ट रिएक्शन। याद करो हम लोगों ने एल्काइलेटिंग एजेंट्स के कुछ और वेरियस सोर्स पढ़े थे, तो वही वेरियस सोर्स की हम बात कर रहे हैं, फ्रीडल क्राफ्ट रिएक्शन का मॉडिफिकेशन है। तो यहाँ पर सबसे पहले रिएक्शन कैसे होगी, ये डबल बॉन्ड H+ पर अटैक करेगा। अरे देखो यार, ये डबल बॉन्ड H+ पर अगर अटैक कर रहा है तो आपके पास यहाँ पर कैसा इलेक्ट्रोफाइल बन जाएगा, आपके पास यहाँ पर कुछ इस तरीके का इलेक्ट्रोफाइल बन जाएगा। एक जगह तो यहाँ पर H आ जाएगा और यहाँ पर प्लस आ जाएगा। अब ये प्लस इस इलेक्ट्रॉन डेंसिटी के द्वारा अटैक होगा और यहाँ पर फाइनली आपके पास कुछ इस तरीके का प्रोडक्ट फॉर्म हो जाएगा। बोलिए कितना इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है और बहुत आसान है, किसी भी पोजीशन पर लगा सकते हो क्योंकि सारी पोजीशन कैसी होती है, इक्विवेलेंट पोजीशन होती है। अब अगर मैं इस क्वेश्चन की बात करता हूं, क्वेश्चन नंबर थर्ड, देखो ये वाला क्वेश्चन थोड़ा सा इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है। आपके पास क्या है, NH2 है और NH2 कैसा ग्रुप होता है, एक एक्टिवेटिंग ग्रुप होता है, क्योंकि यहाँ पर ये क्या दिखा रहा है, प्लस M दिखा रहा है, और ये एक्टिवेटिंग ही नहीं, एक स्ट्रांगली एक्टिवेटिंग ग्रुप है। याद करो अगर स्ट्रांगली एक्टिवेटिंग ग्रुप है तो ये इलेक्ट्रोफाइल को अपनी तरफ बढ़ाना चाहेगा। अब आपका जो आंसर आना चाहिए था वो आंसर ये आना चाहिए था NH2, यहां पर Br लगा दो, ऐसे ही NH2 और यहां पर इस जगह पर Br लगा दो, लेकिन आंसर आपके पास ये नहीं आता है। क्यों, रीजन समझो। यहां पर जो Br2 है वह एक पोलर प्रोटिक सॉल्वेंट के साथ है, पोलर प्रोटिक सॉल्वेंट के साथ है, तो यहां पर Br positive आ जाएगा, मतलब यहां पर आयनाइजेशन बहुत अच्छा होगा। आप आयनाइजेशन अगर बहुत अच्छा करवा पा रहे हो तो यहाँ पर जो Br positive के जुड़ने की टेंडेंसी है वो भी बहुत ज़्यादा हो जाएगी। तो फाइनली आपके पास यहाँ पर प्रोडक्ट कुछ ऐसा जाएगा, Br यहाँ पर भी मिलेगा, Br यहाँ पर भी मिलेगा और Br यहाँ पर भी मिलेगा। क्या क्वेश्चन समझ में आया? सबसे पहले तो NH2 एक स्ट्रांगली एक्टिवेटिंग ग्रुप है पहला। दूसरा कि यहाँ पर पोलर प्रोटिक सॉल्वेंट है जो कि आयनाइजेशन को इंक्रीज कर देता है और आयनाइजेशन को इंक्रीज करते ही यहाँ पर Br plus के जुड़ने की टेंडेंसी बढ़ जाती है। अगर यहाँ पर पोलर प्रोटिक सॉल्वेंट नहीं होता, पोलर एप्रोटिक होता, नॉन पोलर होता, तो उस केस में ऐसा देखने को नहीं मिलता। मतलब नॉन पोलर सॉल्वेंट के केस में हमारे पास आयनाइजेशन कम होगा, आयनाइजेशन कम होगा तो अटैक करने की टेंडेंसी भी कम रही होगी। तो इसीलिए ये जो आंसर आएगा ये हमारे पास नॉन पोलर के टाइम आएगा और ये जो आंसर आएगा ये हमारे पास जनरली पोलर सॉल्वेंट के टाइम पर आता है। क्या ये क्वेश्चन समझ में आ रहा है एकदम अच्छे से? अब हम कुछ और क्वेश्चंस को आगे देखना शुरू करते हैं। तो आइए अब हम बात कर लेते हैं कुछ और बेहतरीन क्वेश्चंस की है। देखो आपको क्वेश्चंस करते समय हमेशा पेशेंस रखना है। अब क्वेश्चंस को हम लोग स्टार्ट करते हैं। देखो यहाँ पर सबसे पहले ये क्वेश्चन है आपके पास, तो आप खुद देखो यहाँ पर आपके पास दो ग्रुप है, मतलब डाई सब्स्टिट्यूटेड बेंजीन है और आपके पास यहाँ पर सामने क्या है, इस जगह से जो इलेक्ट्रोफाइल आने वाला है वो NO2+ आने वाला है। ये तो बहुत अच्छे से अब आपको समझ में आ चुका है। अब मैंने बोला था जब आपके पास दो ग्रुप हो तो आपको सबसे पहले नेचर ऑफ ग्रुप चेक करना है। देखो यहाँ पर जो CH3 group है ये भी आपके पास क्या है, इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप है, और यहाँ पर जो ये CH3 group है ये भी क्या है आपके पास इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप है। अब याद करो दोनों ही इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप यहाँ पर सेम है, तो यहाँ पर कहाँ कहाँ पॉसिबिलिटी हो सकती है, इन दोनों की ही पैरा पोजीशन तो ब्लॉक्ड है, मतलब यहाँ पर भी पॉसिबल है, यहाँ पर भी पॉसिबल है, यहाँ पर भी पॉसिबल है और यहाँ पर भी पॉसिबल है। इन चारों पोजीशन में से किसी भी पोजीशन पर आप अगर NO2 group लगा दोगे तो सब जगह पॉसिबल है, क्योंकि all positions are इक्विवेलेंट। तो अगर मैं इस क्वेश्चन का आप लोगों को आंसर बताऊं तो आप आंसर कुछ इस तरीके से बना सकते हो। यहाँ पर CH3 और CH3 group को लगा चुके हो और यहाँ पर अब आप क्या लगा दो, NO2 लगा दो। बोलो बात समझ में आ रही है? अब अगर हम इस क्वेश्चन की बात करते हैं, देखो यहाँ पर सबसे पहले यहाँ पर Reagent को पहचानना पड़ेगा। ये थोड़ा सा मॉडिफिकेशन टाइप का है, तो यहाँ पर भी आपके पास NO2 plus आता है। मैंने पढ़ाया था सम अदर नाइट्रेटिंग मिक्सचर, तो N2O5 को जब हीट करते हो तो NO2 plus electrophile मिलेगा। अब आपके पास यहाँ पर नेचर ऑफ ग्रुप देखो, ये आपके पास इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप है और ये आपके पास इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप है। तो जब भी इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग और इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग की बात होती है तो हमेशा इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप गवर्न करता है इलेक्ट्रोफाइल को, ओरिएंट करता है इलेक्ट्रोफाइल को। तो इसके अकॉर्डिंग पैरा पोजीशन तो ब्लॉक्ड है, या तो रिएक्शन यहाँ हो सकती है या फिर यहाँ हो सकती है। तो दोनों पोजीशन में से किसी भी एक पोजीशन पर यहाँ करा दो, क्योंकि हमें पता है इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप कैसे होते हैं, ortho as well as para directing. तो यहाँ पर आपने क्या लगा दिया, NO2 लगा दिया। बहुत इंटरेस्टिंग है, ये सारे केसेस मैंने पहले डिस्कस कर चुके हैं, तो इसमें अटकने वाली बात तो कोई बनती ही नहीं है। इस क्वेश्चन की बात करते हैं। देखो अब सुनो, जब मैंने आपको रिएक्टिविटी के कुछ क्वेश्चन कराए थे तो उसमें ऐसा ही एक ये वाला क्वेश्चन भी था और वहां पर सामने इलेक्ट्रोफाइल था और बोला था कहाँ जुड़ेगा, तो वहां पर थोड़ा सा गलत हो गया क्वेश्चन, उसको सही करो। ये सेम क्वेश्चन है रिएक्टिविटी के टाइम पे, तो मैंने यहाँ पर शायद से अटैक करवा दिया था। नहीं, आप इस बेंजीन रिंग पर अटैक करवाओगे ना, हम तो भैया ELECTROPHILIC SUBSTITUTION पढ़ रहे हैं। अब देखो जनरली होता क्या ना, लेक्चर्स बहुत सारे बनाने पड़ रहे हैं, ऐप पर भी काम करना पड़ रहा है, यहाँ पर भी काम करना पड़ रहा है और फिर क्वेश्चंस भी लिखने पड़ते हैं, मतलब बहुत सारे जगह दिमाग जब चलता है ना तो ये छोटी छोटी गलतियां हो जाती हैं बताते समय। तो इसको आप समझो यार कि अगर सामने से इलेक्ट्रोफाइल आएगा तो इस बेंजीन पर ही अटैक करेगा। अब बेंजीन में किस पोजीशन पर अटैक कर रहा है इसको आपको सोचना था, वहां पर मैं थोड़ी सी गलती कर दी, ठीक है। तो अब आपको क्या करना है, देखो यहाँ पर अगर हम इसको देखेंगे तो यहाँ पर कोई भी अल्फा एच नहीं है, लेकिन यहाँ पर आपके पास क्या है, दो अल्फा एच इस तरीके से। अब अल्फा एच की वजह से यहाँ पर एक तो इलेक्ट्रॉन डेंसिटी बढ़ेगी, और क्योंकि यहाँ पर कोई अल्फा एच नहीं है तो यहाँ पर इलेक्ट्रॉन डेंसिटी नहीं बढ़ेगी। एक तो आपके पास इसके रिस्पेक्ट में पैरा था और एक ऑर्थो था, तो पैरा तो ब्लॉक्ड है। तो अब आपके पास ये जो इलेक्ट्रोफाइल आएगा, इससे क्या इलेक्ट्रोफाइल आ रहा है पहले तो ये बताओ। इससे आपके पास CH3 C double bond O plus वाला इलेक्ट्रोफाइल आ रहा है, और इस इलेक्ट्रोफाइल को आप कहाँ लगाओगे, इस जगह पर लगाओगे। फिर से सुनो, यहाँ पर कोई भी अल्फा एच नहीं है तो यहाँ पर अटैक नहीं हो सकता, यहाँ पर अल्फा एच है तो जिसकी वजह से इलेक्ट्रॉन डेंसिटी इंक्रीज करेंगे, और इलेक्ट्रॉन डेंसिटी इंक्रीज होने की वजह से यहाँ पर अटैक हो जाएगा, क्योंकि पैरा पोजीशन यहाँ पर क्या है, ब्लॉक्ड है। तो आपके पास फाइनली जो आंसर आएगा वह आंसर कुछ ऐसा आ जाएगा। इसको एज it is ऐसे लगा दिया और यहाँ पर आ गया C double bond O CH3 group. बोलो समझ में आया? तो इस क्वेश्चन को जो रिएक्टिविटी में मैंने करवाया है उसको भी सही कर लेना, ठीक है। और एक जो इंडोल वाला क्वेश्चन आप लोग बोल रहे हो सर डाउट है, उसको मैं हेटेरोसाइक्लिक केमिस्ट्री में एक बार फिर से अच्छे से समझा दूंगा क्या वहां पर आंसर रहेगा। तो बस वो तो यार फ्लो फ्लो में निकल गया था क्वेश्चन, कोई दिक्कत नहीं है। देखो अब यहां पर अब बात करते हैं, इस वाले क्वेश्चन की अगर हम बात करते हैं, फिर से वही रिएजेंट्स की कनेक्टिविटी है थोड़ी थोड़ी। तो सबसे पहले आपके पास NBS है, और NBS आपको पता है ये कैसा करता है, ये बेंजाइलिक ब्रोमिनेशन करता है। NBS का रोल क्या होता है, बेंजाइलिक ब्रोमिनेशन होता है। इसको मैंने Reagent केमिस्ट्री में पढ़ाया है। आप लोग बोल रहे हो ना सर फ्री रेडिकल केमिस्ट्री नहीं हुआ कंप्लीट, पूरा कंप्लीट है। जो NBS वाला पार्ट है उसको मैंने कहाँ कराया है, रिएजेंट्स वाले में कराया, आप उसको वहां जाके देखिएगा, ठीक है। तो बेंजाइलिक ब्रोमिनेशन मतलब यहाँ पर करेगा। तो सबसे पहले आपने कुछ यहाँ पर क्या लगा दिया, Br लगा दिया। यहाँ पर आप लोगों ने Br लगा दिया इस तरीके से। बोलिए समझ में आ रहा है। अब NaOET है, NaOET यहाँ पर क्या करने वाला है, NaOET as a base काम करेगा, और बेस क्या करता है, H+ को एब्स्ट्रैक्ट करता है। ये बात तो बताने की जरूरत ही नहीं है। तो यहाँ पर Br होगा, यहाँ पर H होगा। तो कुल मिला के जब आप NaOET लेके आओगे तो आपके पास यहाँ पर कुछ ऐसा सा मॉलिक्यूल बन जाएगा जिसको आप नाम देते हो स्टायरीन। क्या नाम देते हो, इस मॉलिक्यूल का नाम क्या होता है, स्टायरीन नाम होता है। अब फिर अगले स्टेप में क्या है, Br2 FeBr3, ये तो साफ साफ समझ में आ रहा है, यहाँ से Br positive आएगा। अब आप बताओ, ये ऑलरेडी एक मोनो सब्स्टिट्यूटेड बेंजीन है, ग्रुप लगा है। अब ये ग्रुप कैसा है, इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप है। अरे भैया ये वाला ग्रुप कैसा है, इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप है, तो ये क्या करेगा, ऑर्थो पैरा डायरेक्टिंग होता है। अब क्योंकि पैरा वाला मेजर माना जाता है स्टेरिक रीजंस की वजह से, इसीलिए यहाँ पर जो Br आ जाएगा, यहाँ पर Br आपके पास पैरा पोजीशन पर इस तरीके से लग जाएगा, कुछ आपके पास ऐसा हो जाएगा। बोलो क्वेश्चन समझ में आया क्या? ऐसे बहुत सारे क्वेश्चंस प्रैक्टिस कर सकते हैं अलग अलग लेवल की, यही सब क्वेश्चंस हैं। इन क्वेश्चन की बात करते हैं भैया, HNO3 H2SO4 CH3COCl plus AlCl3, ये सब कुछ रिएजेंट दिए हैं। तो सबसे पहले स्टेप में आपके पास क्या है, HNO3 H2SO4 है, तो यहाँ से क्या आने वाला है, NO2 plus आने वाला है। लो करते हैं तो NO2 plus आने से आपके पास यहाँ पर क्या हो जाएगा, NO2 group लग जाएगा। अब इस वाली जगह देखो CH3COCl plus AlCl3, इस जगह से क्या आने वाला है, इस जगह से आपके पास CH3CO plus आने वाला है। अब मुझे बताओ, ऑलरेडी वहां पर एक मोनो सब्स्टिट्यूटेड बेंजीन है, अब वह ग्रुप कैसा है, इलेक्ट्रॉन डीएक्टिवेटिंग इन नेचर है, इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप है। अगर यह इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप है तो यह इनकमिंग इलेक्ट्रोफाइल को कहां पर डायरेक्ट करेगा, मेटा पर। ये बात तो बहुत बेसिक है। तो आप क्या करोगे, जब रिएक्शन करवा दोगे इसके साथ तो आपके पास यहां पर यह प्रोडक्ट बन जाएगा कुछ ऐसा। यहां पर तो NO2 group लगेगा ही लगेगा, और ये मेटा पोजीशन पर आ जाएगा COCH3। और लास्ट स्टेप में क्या होगा, zinc amalgam in presence of HCl, बस खत्म हो गया। इसका रोल क्या होता है, इसका रोल होता है जो C double bond O group होता है इसको CH2 में कन्वर्ट करता है, और इसी को हम लोग कहते हैं क्या, याद करो, क्लीमेंसन रिडक्शन की वुल्फ किश्नर रिडक्शन, इसी को हम कहते हैं क्लीमेंसन रिडक्शन। और यहाँ पर फाइनली आपके पास कुछ ऐसा सा प्रोडक्ट आ जाएगा। उम्मीद करता हूं आपको ये बेहतरीन क्वेश्चंस एकदम अच्छे से समझ में आ रहे होंगे।